हलो फ्रेंड में हो सिवानी मिस्टर स्वागत है आप सभी का डिजाइन पूर में आज में आपके साथ एक बैक ब्लाउट डिजाइन सेयर करने जारी इसकी लंबाई दिखी साढ़े 13 इंच रखें चोड़ाई 10 इंच के बराबर में है सुडर की चोड़ाई साढ़े 5 इंच है अर्म होल की भी 5.5 इंच रखें गले की चोड़ाई में 2.7 इंच रखें रहे हूं सबर में देखिए मंटके से इसा इस पर मार्किंग कर देंगे अब इसकी साथ में ब्लाउस का में फैकाप्रिक लेंगे दोनों को एक्वली रखेंगे बराबर करते हुए और इसके बाद ब्लाउस की भी सेम कर दें जैसे मैंने अस्तर पर गले कर रखी है अब इसकी स्टेजिंग करनी है दोनों फाब्रिक को साथ में पहले फिरक लीजिएगा इकुली तो मैं पिन करके रख रही हूँ आप बराबर में रखते हो फिर इस पे सिलाई लगा के दोनों पार्ट को दूसरी के साथ में अच्छे से अटेच कर देंगे तो मैंने कंप्लेट इस सिलाई लगा के दोनों पार्ट के दूसरी के साथ में अटेच कर दिया इसके गले पे छोटे-छोटे कट लगा देंगे कट लगाने से ये प्रॉफिट अतर जब गले को आप पलट कर सीधा करेंगे तो डिजाइन बिल्कुल बराबर में आएगी अब देख लीजे मैंने ये दोडो को बराबर रखते हूँ फिर अच्छे से पलट कर सीधा कर दिया इसके गले पे एक सिलाई लगाते हैं इसके पुरे फिनिसिंग की स्टेचिंग कर देंगे ये फिनिसिंग की स्टेचिंग हो चुकी गले की डिजाइन देखे उबर कर दिखने लगी है ब्लाउज की और राउंड स्टेचिंग करेंगे अस्तर कपड़े को बिल्कुल बराबर रखेंगे और साइड साइड से सिलाई लगाते हैं दोनों पार्ट को दूसरे के साथ में अच्छे से पुरा डेच कर देंगे तो मैंने देखी कंप्लेट्टी ये ब्लाउज की और राउंड स्टेचिंग कर दी है नीचे के साइड इसके टक्स लगाएंगे तो बराबर माप लेते हुए दोनों साइड से एक्वली बराबर में टक्स लगना चाहिए उसी साब से ट बॉर्डर बनाएंगे बॉर्डर बनाने की में अलग से अस्तिर का फ्यापरिक यूज करें इसको पट्टी कट कर लिए इसको नीचे के साइड से रखेंगे ब्लाउज के तो देखी जिए राइट साइड से रखते हुए फिर इसको सिलाई लगा के पहले अटेच कर देंग और जो यह पट्टी स्टिश की इसको डवल फोल्ड करके ब्लाउज के साथ में ज्वाइंड करेंगे और इस तरीके से नीचे का बॉर्डर बनाते हुए इसको सिलाई लगा के पूरा अच्छे से स्टिश कर लेंगे यह दिखी नीचे का बॉर्डर में कम्प्लेटली ब्लाउज का बन चुका इसके गले पे डिजाइन करेंगे तो इसको चलिए साइड रखते हैं ब्लाउज को और इसके गले पर डिजाइन करके दिखाएंगे उसके लिए मैंने कुछ फ्याबरे के स्क्वेर में कटके इनकी लंबाई चोड़ाई दीखे 2.5 पिन 2.5 इंच के बनावर रखिए इनको 4 पार्ट क्रोसिंग में फोल्ड करना है फिर साइड से नीचे के साइड से सिलाई लगाते हैं डिजाइनों को स्टूच कर लेना इसी तरीके से कुछ डिजाइन में आपको बना के दिखा देती हूँ यह देख लिए जै मैंने कुछ डिजाइन आपको बना के दिखा दिखा दिए कि इनको अच्छे से स्टिच करने बाफ इनके त्रेड को कट करके अलग कर दीजेगा इनको साइड रखेंगे और मैंने ये कुछ फैवरिक और स्क्वेर में कटके इनकी लंबाई चोड़ाई तीन इंच के वराबन रखी त्री इंचे इसको फोर पार्ट क्रॉसिंग में फोल इनके त्रेड को कटिंग करते हैं इनको अलग अलग कर देंगे और जो डिजाइन बनाई हुए इनको साइड रखते हैं इस तरीकी से मैंने दो कलर में दो डिसाइन बनाई है दोनों की साइज अलग अलग मैंने बताई आपको रखे और यह मैंने एक पट्टी कटके 3.5 इंच रखिए 3.5 इंच इसको double fold करेंगे और साइट से सिलाई लगाते हुए दोनों पार्ट को दूसरी के साथ में अटेच कर देंगे इसको पहले wrong side से stitch करना इसको पलट करनें पहले ने किसी भी चीश से अगर आप चाहएब चाहरों करते हुआ डीजी है अब एक साथ शूटता है जूटे बेरी करते हुआ इसका फ्रिल बनाना स्टार्ट करेंगे इसी तरीके से एंड तर जितने फ्रिल आये सब को ऐसी बना लेंगे तो छोटी-छोटी पार्ट में फोल्ड करते हुए एक साइड से सिलाई लगाते हुए अच्छी से इसका पूरा फ्रिल बना देते हैं कि के कंपलेटली मेरी फ्रिवाली डिजाइन दीखी बनstes की एन अब इसको साइड रखते हैं किसी तरीके जिट्ती भी डिजाइन सब को एक दूसरे के साथ में अटेज करते हुआ इस्टिच कर लेंगे कि कंप्लेटली डिजाइन बन चुकी इनको साइड रखेंगे और अब ब्लाउस ले लेते हैं और ब्लाउस गले की डेकुरेशन करेंगे उसके लिए मैं लैस यूज करेंगे लैस को बिल्कुल गले पे कॉर्णर से रखते हुए सिलाई लगा के टेच कर देंगे कि कंप्लेटली पूरे गले पे लैस की स्टेचिंग हो चुकी है अब डिजाइन करेंगे डिजाइन करने के लिए अभी जो मैंने डिजाइन को बनाया है इनको देखिए बिल्कुल मिट से रखना नीचे के साइड से बीच गाला पार्ट पिल्कुल ले रीजेगा फिर वहा साइड फिर स्टेच कीजिएगा मैंने थोड़ा से अंदर की साइड फोल्ड ले करते हैं फिर स्टेच करें दोनों साइड से सिलाई लगा दिया है अब जो फ्रिल बनायी थी फ्रिल से इस पर डेजाइन करेंगे तो ऊपर के साइड से लैस और फिल के बीच में हाफ इंज क का गैपिंग रखेंगे और गैपिंग एक्वली होनी चाहिए हाफ इंज का पूरा इसमें और गैपिंग रखते फिर सिलाई लगा कि इसको अटेच करेंगे तो नीचे के साइड से देख लीजिए जहां सिलाई लगाए थी सेम उसी जगर से मैंने फ्रिल को भी अटेच किया नीचे के साइड से थोड़ा सा फ्रिल अंदर के साइड भी फोल्ड कर लीजिएगा दूसरे साइड से भी सेम ऐसे फ्रिल के स्टेचिंग कर दी है अब लै लाइस को अटेच्च कर देंगे और मेने के रखते हो नीचे की साइट से अटेच्च करेंगे दूसरे साइट से इसी तरीके से लेस को श्टेच कर लग री बहुत ही सींपल घी डिजाइन ती अगर डिजाइन अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजेगा मुझे कामेंट करके बताये आपको ये ये डिजाइन कैसे लगी चैनल सब्सक्राइब कर दीजेगा विल आइकन को प्रेस कर दीजेगा हम लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए मिलते हैं वीडियो में डिजाइन के साथ थैंस फूर वाच्चिंग बाइबाई